हाई वेल्कुम तो मैं चैनल चलिए कुछन नमार फोर साल करते हैं मतलब ध्यान रखेगा यदि आपका a और b की बीच में प्लस हो फिर a और b जो की यहां पर यहां पर है वही दोनों टर्म यहां भी होना चाहिए और b जो बस निगेटिव साइन होना चाहिए एक जबा पास्टिव एक जबा निगेटिव तो हम डिरेक्ली उसको इतना इतना ल इस फर्मुले को ओके तो मैं यहां पर डिरेक्ली सॉल्ट कर रहा हूं आपको देखें यहां पर a प्लस b है और यहां पर a मैनस b है तो क्या करेंगे a square minus b square करेंगे minus 3 का square करेंगे और इसको solve करेंगे तो मिलेगा आपको x square का तो x square ही रहेगा minus 3 3 9 हो जाएगा तो आपका यही हो गया answer x square minus 9 ठीक है यहाँ देज़ेगा 2x plus 5 है means a plus b है यहाँ पर a minus b है तो क्या करना है a square means 2x का square minus b square means 5 का square बस इतना ही करना है यह देखिए 2x का square करना है तो 2 to 4 हो जाएगा और यह x square हो जाएगा minus 5 का square means 25 ठीक है तो यह आपका हो गया answer अब यहाँ पर देज़ेगा 8 plus x है 8 minus x है तो यहाँ पर हो जाएगा a square minus b square means 8 square minus x square और 8 का square होता है 64 minus x square वैसे रखतेंगे तो यह हो गया इसका answer ओके हमें बस देखना है ना कि दोनों पॉइनटी सेम होने चाहिए यहाँ पर यहाँ पर और प्लस यहाँ पर minus अलग-अलग होना चाहिए चलिए यहाँ पर भी वही लगेगा तो यहाँ हो जाएगा 7749 x square minus 11 121 y square ठीक है यह हो गया आपका answer 121 है यह अब यहाँ देखन देजेगा यह आपका है a और b और a और b यहाँ पर है यहाँ भी ठीक वही काम करिए 5 x square का whole square minus 3 y 4 y square का whole square आपको मिल जाएगा 25 x to the power 4 minus यहाँ मिल जाएगा 339 upon 4 का square हो जाएगा 16 और y का square का भी square करेंगे तो y to the power मिल जाएगा 4 तो यह आपका answer हो गया है यहाँ ठीक है यहाँ ध्यान देजेगा यह आपका है यहाँ भी a minus b और a plus b तो यहाँ भी y काम करेंगे 4 x upon 5 का whole square फिर minus 5 y upon 3 का whole square ठीक है बस a square minus b square करते रही है यहाँ पर देख हो जाएगा 4 4 16 x square upon 5 5 25 सोरी यहाँ पर y नहीं है इतना हो जाएगा फिर minus यहाँ पर हो जाएगा 25 y का square upon 3 का square 9 ध्याँ देज़ेगा इधर इधर से कटता नहीं है क्याँ जबतों कि हम मट उप्लाई नहीं रहेगा तब तक इधर इधर से आप काट नहीं सकते हैं यह ध्याँ रखेगा बहुत लोग गलती से करते हैं यहाँ पर ध्याँ देज़ेगा अब a प्लस यहाँ पर है x plus 1 upon x और यहाँ पर है x minus 1 upon x तो यह भी हो जाएगा x square minus 1 upon x का हो उसकार ठीक है यहाँ पर तो x square रहेगा ही और यह minus हो जाएगा 1 upon x square का हो जाएगा 1 square का 1 ही रहेगा अपान x square का x square हो जाएगा तो यह answer हो गया उसका तो जो भी बच्चे हुए questions है उसका भी ठीक similarly आप ऐसे solve कर सकते हैं तो इसमें मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा और इतना ही रखते हैं question 4 में और आप यदि अपने दोस्तों को बताते रहेंगे तो अच्छा रहेगा यदि वो लोग नहीं जानते इस channel को बता दीजे आप thank you so much for watching